हेलो, पिछली वीडियो में हमने लूपिंग स्टेटमेंट में फॉर loop और while loop के बारे में जाना। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इन वीडियो को देख सकते हैं। आज हम इस वीडियो में do while loop ये क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे do while loop. तो इसकी पहले डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है do while loop में कंपाइलर पहले कोड चेक करते हैं और फिर कंडीशन। यदि कंडीशन ट्रू होती है तो नेक्स्ट loop में चला जाता है। तो इसमें क्या होता है, पहले जो है वो कोड चेक किया जाता है और उसके बाद फिर कंडीशन चेक की जाती है। इसके बाद हम इसका सिंटैक्स जानेंगे। तो इसका सिंटैक्स है डू, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन, इसके बाद लिखेंगे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड और फिर यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज करेंगे, फिर लिखेंगे वाइल और उसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे। तो ये do while loop का सिंटैक्स है। इसके बाद हम इसका प्रोग्राम करेंगे। तो इसका प्रोग्राम है जैसे write a program to demonstrate the use of do while loop. ये हमने यहाँ पे नोटपैड को ओपन किया और इसमें यहाँ पे हमने do while loop का यहाँ पे प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो ये प्रोग्राम है, यहाँ से स्टार्ट किया हुआ है डॉक टाइप html, इसके बाद लिखा हुआ है html, इसके बाद बॉडी, इसके बाद एच वन, इसके बाद यहाँ पे php को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल है x is equal to two, इसके बाद यहाँ पे डू लिखा हुआ है, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन, इसके बाद यहाँ पे इको, इसके बाद वेरिएबल x, इसके बाद यहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, ये देखो वेरिएबल x यहाँ पे इंक्रीमेंट यूज़ किया हुआ है, इसके बाद करली ब्रेसेस इसको यहाँ पे क्लोज किया हुआ है और फिर यहाँ पे वाई लिखा हुआ है और वाई लिखने के बाद यहाँ पे ये लास्ट में कंडीशन लगाई हुई है और इसको फिर यहाँ पे php को बंद किया हुआ है, एच वन को बंद किया हुआ है, बॉडी को बंद किया हुआ है और html को बंद किया हुआ है। तो ये जो प्रोग्राम है इसमें क्या किया हुआ है, पहले क्या होता था, पहले कंडीशन चेक की जाती थी, उसके बाद कोड चेक किया जाता था। यहाँ पे ये जो है पहले यहाँ पे कोड चेक होगा और उसके बाद यहाँ पे कंडीशन चेक होगी। ये प्रोग्राम लिखने के बाद हम क्या करेंगे, इस फाइल को सेव करेंगे। फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे, सी ड्राइव में जाएंगे, ये सी ड्राइव को ओपन किया, इसके बाद यहाँ पे वाम्प सिक्सटी फोर इस फोल्डर को ओपन करेंगे, ये फोल्डर ओपन किया, इसके बाद ये नीचे डब्ल्यू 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 फोल्डर है, इसको ओपन करेंगे, ये ओपन किया। जो सबसे पहला फोल्डर है प्रोजेक्ट, इसको ओपन करेंगे, ये ओपन किया। यहाँ पे हम नेम देंगे आर टी, आर टी नेम दिया, इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे php की डॉट php, ये एक्सटेंशन लगाई। लगाने के बाद हम इसको सेव कर देंगे। ये सेव कर दिया। सेव करने के बाद हम इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। ये बाम सर्वर यहाँ पे टास्क बार में आ गया है। ये देखो ये बाम सर्वर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे लोकल होस्ट, ये ऊपर यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट। इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे। इसके बाद कौन सा फोल्डर है जहाँ पे हमने फाइल को सेव किया हुआ है, वो है प्रोजेक्ट नेम दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट लिखा, प्रोजेक्ट लिखने के बाद फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाया। इसके बाद लिखेंगे फाइल का name R T dot P H P, ये लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया टू थ्री फोर फाइव। सबसे पहले ये देखो यहाँ से वैल्यू हमने स्टार्ट की हुई है टू से, तो यहाँ पे ये टू आ गया। तो ये देखो हमने यहाँ पे कोड पहले लिखा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है। ये देखो while variable x less than equal to five, तो ये देखो यहाँ पे फाइव तक ये नंबर आ गए हैं टू थ्री फोर फाइव। अगर हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे, जैसे ये जो है स्टार्ट होनी चाहिए वन से, तो यहाँ पे हम टू की जगह वन करेंगे। ये देखो वन किया, वन करने के बाद ये यहाँ पे कंडीशन है less than equal to five है, तो यहाँ पे हम टेन करेंगे। ये देखो यहाँ पे टेन किया। टेन करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये देखो सेव पे क्लिक किया, जब हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से ये जो है नंबरिंग है यहाँ से वन से स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी, टेन तक। इसको रिफ्रेश करते हैं। जब हमने इसको रिफ्रेश किया तो ये यहाँ पे वन से लेके टेन तक यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। इसके बाद अगर हम ये करना चाहते हैं कि ये जो टेन नंबर है पहले आए, उसके बाद नाइन आए, उसके बाद एट आए, उसके बाद सेवन आए और फिर लास्ट में जो है वन नंबर आए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे। ये देखो यहाँ पे हमने variable x is equal to one लिखा हुआ है, यहाँ पे हम टेन कर देंगे। ये टेन किया। टेन करने के बाद हम क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे डिक्रीमेंट हम यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे इसको मिटाया और यहाँ पे डिक्रीमेंट यूज़ किया। यूज़ करने के बाद यहाँ पे ये देखो लास्ट में ये कंडीशन लगाई हुई है वाइल वेरिएबल ये x, यहाँ पे हम लेस देन की जगह यहाँ पे ग्रेटर देन लिखेंगे। ये देखो ग्रेटर देन लिखा, इज इक्वल टू यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे वन। वन लिखने के बाद हम इसको सेव करेंगे, फाइल पे जाएंगे, सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ से रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा टेन नाइन एट सेवन सिक्स फाइव और ये कहाँ तक गया हुआ है, वन तक। तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने do while loop इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।